अधनिय सभापती जी, आपने वक्ताओं के लिए काफी सिमाय बांदी है, मेरी कोशिश रहेगी उन सिमाओं का पालन करते विए अपनी भावनाओं का विवक्त करो बश्च हमारे हम तो है हैं, जा रहे हैं साथी, लेकि जैसे बंगाली में कहते हैं, आमी आश्ची, या गुजराती में कहते हैं, आव जो, come again, वैसे कहते हैं तो बाई बाय लेकिन कहते हैं, come again, तो एक प्रकारत है हम तो यह ही चाहेंगे, come again, ताकि जैसा सभावती जी ने कहा कि इतने इतने अनुभाव दिन के साथ जुड़े हुए हैं, पाटम, चाटम, तइंटम, इतने समाई से, या एक बहुत बड़ी मात्रा में, अनुभाव का संपूठ हमारे सभी महानुभाव के पास है, और कभी-कभी ज्ञान से ज़्यादा अनुभाव की ताकत होती है, अकेडमिक नुःच के कभी-कभी बहुत सीमाय होती है, उस सेमिनार में काम आता है, लेकिन अनुभाव से जो प्राप्त हुआ होता है, उसमें समाजियाओं के समाधान के लिए सरल उपाय होते हैं उसमें नयापन के लिए अनुभव का मिश्रन होने के कारण गलतिया कम से कम होती है और इस अब्ध में अनुभव का अपना एक बहुत बड़ा महत्व होता है और जब ऐसे अनुभवी साथी सदन से जाते हैं तो बहुत बड़ी कमी सदन को होती है राष्ट को होती है आने वाली पीडियों के लिए जो निर्णे होने वाले हैं उसमें कुछ कमी रह जाती है और इसलिए जब अनुभवी लोग जाते हैं उनके लिए हम बहुत कहा जाएगा लेकिन जब अनुभवी नहीं यहाँ है तक जो है उनकी जिम्मेबारी जरा और बढ़ जाती है वो जो अनुभव की गाठा यहां छोड़ के गए हैं जो बाकी यहां रहने वाले हैं उनको उसको आगे बढ़ाना होता है और जब वो आगे बढ़ाते हैं तो सदन की ताकत को कभी कमी महसूस नहीं होती है और मुझे विश्वास है कि आप जो साथी आज बिदाय लेने वारे हैं उनसे हम जो सभी सीखे हैं आज हम भी संकल्ब करें उसरे से जो भी उत्तम है जो स्रेश्ट है उसको हम आगे बढ़ाने में इस सदन की पवित्र जगा का जरूर हम उप्योग करेंगे और ताकि देश को समरुद्ध में बहुत काम आएगा एक लंगा समय हम इस चार दिवारों के बीच में बिताते हैं हिंदुस्तान के हर कोनी की भावना वो का है प्रतिमिम, अभिव्यक्ति, बेदन, उमंग सब कुछ यहां पर एक प्रभा बहता रहता है और उस प्रभा को हम भी अनुभाव करते रहते हैं लेकिन कभी हमको लगता हुआ का मैंने इस सदन में बहुत कुछ कॉंटिब्यूट किया बहुत सच्चा ही है लेकिन साथ साथ इस सदन ने भी हमारे जीवन में बहुत कुछ कॉंटिब्यूट किया हम सदन को दे करके जाते हैं, उसे ज़्यादा सदन से ले करके जाते हैं क्योंकि भारत की विवितताओं से भरी हुई सामाजिक व्यवस्ताओं से अने एक प्रकार के उताव चड़ाव वाली विवस्ताओं से निकली वी चीजे उसको हम प्रती दिन अनुभव करते हैं सदन में और इसलिए माज यही कहूंगा कि भले हम इन चार दिवारों से निकल रहे हैं लेकिन इस अनुभव को राश के सरवत्तम हित के लिए चारों दिशाओं में ले जाएं चारों दिवारों में पाया हुआ चारों दिशाओं में ले जाएं यह हम सब का संग्चल पर रहें और हमारी ये भी कोशिश है कि सदन में अपने कालखंड में जो महतोफून चीजें हमने कॉंट्रिबूट किये हैं जिसने देश को शेप दिया देश के दिशा को मोड़ा है मैं चाहूंगा उन स्मृतियों को आप कहीं ने कहीं शर्दबर्द करें कहीं कहीं लिखें ताकि कभी ने कभी वो आने वाली पीडियों को रेफरेंस के रुप में काम आएगी कहीं पर भी हम बैठे हो यहां हो या वहां हो लेकिन हर एक ने अपने तरीके से कुछन कुछ ऐसा कॉंट्रिबूशन किया होगा जिसने देश को दिशा दिने में बहुत बड़ी भूमिक आदा कि इसको अगर हम संग्रहित करेंगे मैं समझता हूँ कि ऐसा मुल्यवान खज उसी प्रकार से मैं यह भी चाहूंगा यह आज़ादी का अमरत महोत सवार है आज़ादी के 75 साल हुई है हमारे महापुरुशों ने देश के लिए बहुत कुछ दिया अब देनी की जिम्मवारी हमारी है हम यहां से उस भाव को लेकर के क्योंकि अब थोड़ा समय ज्यादा होगा हमारे पास जब यहां से जा रहे हैं तो सभापती जी का बंधन भी नहीं होगा तो आप बड़े खुले बद से एक बड़े मंच पर जा करके आज हादी के अमरत महोत सवो इस महामूले परव को माध्यम बना करके आने वाली पीडियों को कैसे प्रेरित कर सकते हैं उस समयतना हूं देश को बहुत बड़ी टाकत मिलेगी बहुत बड़ा लाब मिलेगा मैं सभी साथियों को मैं इंडिविजिल उलेख नहीं कर रहा हूं कि अधापती जी ने कहा है कि प्यक्तिगर मिले तो कह देना तो मैं प्यक्तिगर जुरू कोशिश करूंगा आप सब को झाल